हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मैं चैनल, आज हम देखेंगे हैर स्प्रे के बारे में, मार्केट में कौन-कौन से हैर स्प्रे अवेलेबल है, उसमें क्या-क्या डिफरेंस है और हमें कौन-कौन से यूज़ करना चाहिए मार्केट में काफी टाइप के हैर स्प्रे आते हैं, जो की अलग-अलग पर्पस के लिए यूज़ किये जाते हैं, लेकिंग most often हम हैर स्प्रे टूरीजन के लिए यूज़ करते हैं, होल्डिंग यानि की फिक्सिंग के लिए और दूसरा है जो शाइन के लिए यूज़ किये पहले देखते हैं holding spray जो की hair styling में बहुत important होते हैं हम जो भी hair style करते हैं उसे fix करना ज़रूरी होता है अगर हमने holding spray यूज किया है तो हमारी hair style ज्यादा time तक hold करेगी बाल बिखरेंगे नहीं और client को भी hair style carry करना आसान होगा holding spray अलग-अलग strength में आते हैं जिसे level कहते हैं 1-7 level तक होते हैं ये levels hair spray के उपर लिखे आते हैं जितना ज़्यादा level होगा उतना ही spray का holding power होगा और उतना ही spray long lasting होगा लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमें हमेशा ही ज़्यादा level का hair spray यूज करना है ये depend करता है hairstyle पे, client preference पे, client के hair type पे और hairstylist के skill पे अगर हम high level का hair spray यूज करते हैं तो hold बहुत strong होगा लेकिन ये एक बार set होने पर आप hairstyle को वापस से reshape नहीं कर पाऊगे skilled professionals भी ये मुश्किल से कर पाते हैं तो आपके use case पे आपको decide करना है कि कौन से level का spray यूज करना है अगर आपको hair style को lock करना है तो high level चूज करना है, natural hold करना है तो low level चूज करना है लेवल के अलावा holding spray की और भी अलग-अलग property रहती है जिसे की non-sticky, light weight, quick hold, humidity protection बगेरा बगेरा तो चलिए कुछ popular holding spray देख लेते हैं यह है tough power, black color का, यह mostly सारे hair stylist यूज करते है यह level 5 का है, जो की काफी strong रहता है यह medium range का है, 400 रुपिस के around आज आता है, अच्चे holding power के साथ यह काफी long lasting है next यह भी मैं यूज करती हूँ, taft ultimate, जो blue color में आता है इसका 6 level का holding power है, जो की और भी ज्यादा strong है यह foggy form में होता है, तो quick catch करता है और quick dry करता है आप कोई hairstyle बना रहे हो, और आपको वो वही quick lock करना है, तो उस case में आपको यह hairspray यूज कर सकते हो second one है nova gold, यह भी strong hairspray है, इसके level नहीं लिका है बट इसका holding level 4 के जैसा होता है, तो यह भी holding के लिए अच्छा है, यह low range में आता है यह taft के जैसा ही है, बट difference यह है कि nova में water content taft से ज़्यादा रहते है taft में water content थोड़ा कम रहता है और थोड़ा foggy होता है इसलिए nova थोड़ा sticky हो सकता है, तो उसको थोड़ा carefully use करना पड़ता है taft और nova दोनों को आप दुबरा रिशेप नहीं कर सकते हैं तो यूज करने के बाद आप hairstyle को रिशेप नहीं कर पाऊए next देखते है Gatsby का hair spray, यह आपको 3 levels में मिलेगा, 4, 5 and 7 मेरे पास यह 7 level का है, जो कि सबसे hard है आप silver color का use कर सकते है, जो कि 4 level का आता है nova gold से थोड़ा better होता है, nova gold से थोड़ा कम watery होता है, कम sticky होता है काफी long lasting result है, यह भी non flexible spray है, इसको हम रिशेप नहीं कर सकते है second Gatsby का black color का होता है, जिसका 5 level का holding power है यह silver से थोड़ा strong होता है, यह तीनों आप use कर सकते है back comb के उपर, curls के उपर और spreading technique में next देखते है L'Oreal Alnet का spray, यह बहुत अच्चा hair spray है, यह थोड़ा high range में आएगा यह भी strong और long lasting है, बाकी hair sprays और इसमें फर्क यह है कि इसमें आप spray मारने के बाद भी hair reshape कर सकते है आपने hair style किया और client को पसंद नहीं आया, तो easily remove कर सकते है और wash out भी easily हो जाएगा, यह difference है then next day Oasis Plus का session level, black color में आता है यह भी थोड़ा high range में आद आएगा, इसकी भी holding strong है यूज करने में यह L'Oreal Alnet से काफी similar है इस spray से भी आप hair style को reshape कर सकते है Taft, Nova, Casby जो पहले बताये थे, उनसे यह दोनों better है specially beginners के लिए, because इनसे reshape करना easy है next हम देखेंगे Vela Professional का EIMI यह भी बहुत अच्छा hair spray है, यह 2 और 3 level power में आता है तो holding power थोड़ी कम है, यह 7-8 hours stay करता है इसके पहले जो spray हमने देखे, उनकी lasting 24-72 hours है जब तक आप remove नहीं करते, वो remove होते नहीं आपको ज़्यादा strong holding नहीं चाहिए, और 7-8 hours की holding काफी है तो यह EIMI का यूज़ कर सकते है last one यह है Osis Plus का sparkler, इसका level है 1 यह holding spray नहीं है, हम इसे shine के लिए यूज़ करते हैं यह बहुत अच्चा hair spray है, आप किसी भी holding spray के साथ यूज़ कर सकते हैं आपको यह lightly यूज़ करना है, उसको ज़्यादा यूज़ नहीं करना है ज़्यादा यूज़ करेंगे, तो hair oily हो जाएंगे hairstyle complete होने के बाद उपर से यूज़ करना है इसे इसे shine भी आती है, और जो थोड़े बहुत loose hair होते हैं, वो भी बैट जाते हैं क्योंकि इसका one level का holding power है, जिसे natural hold power भी बोल सकते हैं मैं इसकी और एक tip बताती हूँ, mostly किसी को generally पता नहीं होती जब हम hair spray यूज़ करते हैं, तो ये hair spray हम hairstyle remove करने के लिए भी use कर सकते हैं ज़्यादा vacuum किया हो, और वो निकलने में हाट जा रहा हो, तो ये spray से वो easily निकल सकता है because ये ज़्यादा यूज़ करने से hair oily हो जाते हैं, और वो hair style easily remove हो जाती है सिर्फ थोड़ा carefully यूज़ करना है इसे, Osis Plus के level 2, 3, 4 भी अच्चे हैं बट में ये level 1 का use करती हूँ हमेशा, level 2 का मिलता है, तो वो भी आप use कर सकते हैं वो थोड़ा ज़्यादा freeze करेगा, I think वो थोड़ा ज़्यादा cost लियाएगा, 3000 के उपर है शायद तो आज हमने देखे हैर स्प्रे कौन से होते हैं, और उन्हें कब यूज़ करना है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, प्लीज वीडियो लाइक, शेर जरूर कीजिए, अगर आपने सब्स्राइब नहीं किया है, तो जरूर सब्स्राइब कीजिए, ठैंक्स पर वाचि टेक केर, बाइ बाइ